मतदाता जागरूकता को लेकर प्रदेश भर में अनेक कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। बालोद जिले में जिला निर्वाचन द्वारा करबो मतदान थीम से जन जागरूकता कार्यक्रम चलाया जा रहा है। जन जागरूकता के इस कार्यक्रम में महिला कमांडो की मदद ली जा रही है। इसके लिए गुंडरदेही में आज क्षेत्र के महिला कमांडो को ईवीएम मशीन के माध्यम से मतदान करने के तरीके से अवगत कराया गया। महिला कमांडो स्वयं वीवीपैट का बटन दबाकर मतदान करने की प्रक्रिया से अवगत हुई। इस मौके पर जिला पंचायत सीईओ तथा स्वीप कार्यक्रम के जिला नोडल अधिकारी डॉक्टर रेणुका श्रीवास्तव विशेष रूप से उपस्थित रहीं। उन्होंने महिलाओं को मतदान प्रक्रिया से संबंधित जानकारियाँ दी। दूरदर्शन समाचार से चर्चा में रेणुका श्रीवास्तव ने बताया कि इस कार्यक्रम के तहत जिले के महिला कमांडो भी अपने क्षेत्र में जन जागरूकता कार्यक्रम चलाएँगी।
स्वीप नोडल होने के नाते आज यहाँ महिला कमांडोज को मैंने मतदान जागरूकता के संबंध में बताया है और ईवीएम के साथ एक इनका डेमोन्स्ट्रेशन भी कराया ताकि इनको पता चले कि ये मशीन किस तरह काम करती है और इसमें इसका प्रयोग कैसे किया जाता है। इन लोगों को खुद जागरूक होना है और पूरे अपने आसपास के लोगों को भी जागरूक करना है ताकि हम लोग हंड्रेड परसेंट लोगों से मतदान करवा सकें। मतदान एक अधिकार है, उसका प्रयोग सभी को करना चाहिए, बस यही इन लोगों को बताना। करबो मतदान हमारे डिस्ट्रिक्ट का थीम है। करबो मतदान मतलब हर एक व्यक्ति को मतदान करना है।
इस दौरान गुंडरदेही में जन जागरूकता रैली निकाली गई। जनपद कार्यालय से प्रारंभ हुई इस रैली में महिला कमांडो के अलावा जिला पंचायत सीईओ तथा पद्मश्री शमशाद बेगम भी विशेष रूप से शामिल हुई। शमशाद बेगम को जिला निर्वाचन द्वारा क्षेत्र में जन जागरूकता अभियान के लिए ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। उन्होंने बताया कि महिला कमांडो द्वारा जन जागरूकता कार्यक्रम के तहत क्षेत्र में शत प्रतिशत मतदान का प्रयास किया जाएगा।
आज बालोद जिले में मतदाता जागरूकता के लिए महिला कमांडो को यहाँ पर आमंत्रित किया गया था। मुझे गुंडरदेही विकासखंड का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है और मैं चाहती हूँ कि महिला कमांडो बढ़ चढ़कर इसमें हिस्सा ले और गुंडरदेही में सत्तर प्रतिशत मतदान होते हैं, उसको हमको हंड्रेड परसेंट तक लाना है। इसके लिए हमारी महिला कमांडो गांव-गांव में जाके लोगों को जागरूक करेगी, जिनका नाम नहीं जुड़ा है, जिनकी उम्र अट्ठारह वर्ष से ऊपर हो गया है, उनको जुड़वाने के लिए और गाँव में रोक कर उनको बोलेंगे कि आपका नाम जुड़ गया है तो आप बिल्कुल मतदान करने जाइएगा और निष्पक्ष होकर बिना किसी प्रलोभन के मतदान करना है। ये हमारी महिला कमांडो लोगों को जागरूक करेंगी।
गुंडरदेही के जनपद कार्यालय से प्रारंभ हुई यह रैली विभिन्न मार्गों से होते हुए पुनः जनपद कार्यालय में आकर संपन्न हुई। और यहाँ।